17-18 years for me to rehabilitate and my father told me हमारे पिता जी ने बताया था कि आप तो 10 लोगों को rehabilitate किया तो मुझे गर्व है मैं आपका पिता हूँ और मेरे बेटी ने इतना बदलाव लाई है लेकिन वहने डाइड आइकुड चेंज ओनी 7 पीपल इन 18 एर्स आइकुड चेंज 3,000 लोगों को हमने चे के पुर्ट परशन लेग नेतों केले मैं ने कर सकती ती our we worked very hard we had lot of threats many people said we'll break your knee then I took a police protection and they would have started believing in us that we are working for them and then we made a santa or the their registration registered organization kia or whose case I can come here now they are on their own they're their own bank their own shops etc and I used to always wonder हम सोचते थे हम तो मिदल क्लास के लोग है हमारे पिताजी डॉक्टर थे और प्रोफेसर थे हमारे आमा स्कूल टीचर थी मेरे नाना जी स्कूल टीचर थे हम तो बहुत धनवान फैमली से नहीं आये हैं मिल्ड क्लास फैमली से आये और घर में भी मिल्ल क्लास ही हमने रहते थे और कमी भी किसी का पैसा के लिए हम काम नहीं किया अल्वेज हाओ एम उस्टू लर्न मोर और भगवान ने हमको छंपर पाड़के इतना पैसा दिया हम नहीं सोचे थे क्योंकि हमारा अस्बंड का ओओ इन्फोसिस एडवेंचर था एडवेंचर में सकसेफूल हो सकते हैं नहीं भी हो सकते हैं और भगवान ने इतना पैसा दिने के बाद मुझे ए प्रश्णा उर्था था कि मैं भगवान को पूछती थी अपने पैसा क्यों दिया मुझे आरा क्या है और मैंने इस देवदासी काम शुरू किया उस समय मुझे उनका वेलु स्टार्टेड इस ओर्नाइजेशन फॉर देर टेंथ एन्नवर्सरी वेन आइवेंट उस ओ गैदरिंग में पांच हजार लोग थे तीन हजार देवदासीत अन्टू हजार उनके बच्चे ओ ल और मुझे याद आया कि अठार साल में उनका जीवन कैसा गुजा रहा है और मेरे और अभय का जीवन कैसा उनके साथ जुड़ा था हमने बहुत काप किया लेकिन हमसे जादा हमारे उपर विश्वास रखके वह हमारे साथ हाथ जुड़ा वह महत्तो है और मुझे एंगदम उसका उत्तर मालूम हुआ कि अरे उपर जाने के बाद भगवान मुझे पूछेंगे कि हम आपको इतना पैसा दिया और बुद्धी लेकिन अपने क्या किया हम उत्तर दे सकते हैं भगवान आपके बच्चों का हमने ख्याल किया एतीन हदार लोगों को हमने ए नर्मल लाइफ को लाया and that time I realized why God gave me money I got the answer if God would not have given me money though I would have worked hard I would not have been able to make such a big change suddenly my mera kya bolte hai wish list became so empty so empty and thank you God you give me a life where I could touch people thank you for giving me money and I became so quiet inside my mind I don't have any desires any for any padwi or any puraskar or any position no I only say if it is there well and good if it is not there well and good what this is you